जय हिंद जय भारत साथियों, आज के इस video में आपका भाई जो बताने वाला है वह है क्लास सातवां के लिए, और वो भी आपका चैप्टर का नाम है जल। या आपके किताब में जल अनमोल संसाधन लिखे होंगे तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है। अगर आपकी किताब में जल भी लिखे होंगे तो आपको घबरानी नहीं है। अगर आपके बुक में जल अनमोल संसाधन भी लिखे हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं आज के इस video में आपको ऐसा बताऊंगा जो कि आप कभी भूलेंगे नहीं। और हाँ, अगर आपको समझ ना आएगी ना तो video के नीचे कुछ भी लिख दीजिएगा, ओके। और हाँ, साथ ही समझना और न समझना तो आपके ऊपर ही निर्भर करता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि आज चैप्टर समाप्त हो जाएगा, ओके। तो चैप्टर आज समाप्त हो जाएगा, तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। और हाँ, अगर आप बाई मिस्टेक नहीं लिख पाते हैं तो मैं आपको नोट्स दूंगा, आप video के नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। आप जैसे ही कमेंट कीजिएगा मैं आपको नोट्स दे दूंगा, ओके। और हालांकि आप साथ ही साथ लिखते लिखते चलिएगा, ओके। तो आप यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट होता है हमारा जल अनमोल संसाधन। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर जल होता क्या है। तो मैंने बहुत ही आसानी से आपको समझाने के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी बात को लिखा है, आपको घबरानी नहीं है यहाँ पर देख कर कर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि पशु और मनुष्य जल कम पीते हैं तो उन्हें बहुत समस्या होती है, ये तो आप सबको बात आसानी से पता ही है। और साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है कि जल सभी जीवित प्राणियों, पादपों तथा अन्य जीवों के अस्तित्व के लिए जरूरी है। कहने का मतलब यह है कि पानी जो होता है ना, वो सभी जीवित प्राणियों, पादपों तथा अन्य जीवों के अस्तित्व यानी जिंदा रहने के लिए हमें जल की आवश्यकता होती है। तो यह भी बात आसानी से आपको आ गई होगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नदी, तालाब, झील में धारा के रूप में हमारा जो पृथ्वी है ना, उस पर सत्तर प्रतिशत हिस्से में क्या है, मौजूद है जल। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि हमारे पृथ्वी पर कितना प्रतिशत जल उपस्थित है, तो आपको बतानी है सत्तर प्रतिशत हिस्से में क्या है, हमारा जल स्थित है, ओके। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसी कारण हमारा जो धरती है नीली दिखाई पड़ती है, ठीक है। तो ज़्यादा यहाँ पर बहुत ही आसानी बात है। और video की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, मैं इसको साइज छोटा कर दिया हूँ, तो आप यहाँ पर और भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आगे लिखा हुआ है कि जल के कारण पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। अगर जल नहीं होता तो इसे हम नीला ग्रह नहीं कहते, और जल है इसीलिए हम इसको इसको क्या कहते हैं, नीला ग्रह कहते हैं, ओके। और साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं कि जल स्वादहीन होता है, गंधहीन होता है और रंगहीन होता है, समझें। और साथ ही है यहाँ पर देखेंगे कि स्वादहीन, गंधहीन, रंगहीन होता है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, सार्वत्रिक विलायक कहते हैं, ठीक है। तो सार्वत्रिक विलायक हम कब कहेंगे, जब वह स्वादहीन, गंधहीन और रंगहीन होगा, ओके। तो यहाँ पर बात बहुत ही आसानी से आपको आ गई होगी। तो देखिए यहाँ पर अगला जो बात है, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि क्या प्राकृतिक में हमारा जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्या प्राकृतिक में तीन अवस्था में पाया जाता है, हमारा जो जल है लिखा हुआ है इसमें कि क्या प्राकृतिक में तीन अवस्था में पाया जाता है, तो क्या, तो जल। तो आपको यहाँ पर ख्याल रखना है कि हमारा जो जल होता है ना उसके तीन अवस्था होते हैं। क्या होते हैं, तो यहाँ पर तीन अवस्था होते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ठोस, द्रव और गैस। तो आपसे अगर पूछ दिया जाए कि जल के कितने रूप होते हैं, यानी जल के कितने अवस्था होते हैं, तो आपको बतानी है ठोस, द्रव और गैस। तो यहाँ पर ठोस के रूप में हम किसको कहते हैं, तो बर्फ़ को कहते हैं। और द्रव तो आप समझ रहे हैं नदी तालाब में जो पानी होता है ना उसको ही हम द्रव, वैसे पानी को हम द्रव कहते हैं। और यहाँ पर गैस तो आप समझ रहे जैसे खाना बनता है तो भाप, यानी वाष्पन के रूप में यहाँ पर गैस के रूप में यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने जल का बहुत ही आसानी से परिभाषा लिख दिया है, जो कि आप बड़े होंगे ना अगले क्लास में जाएंगे तो आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ ताकि आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन को मिलने पर हमारा जो जल है ना बना है। तो हमारा दो हाइड्रोजन, अब हाइड्रोजन क्या है, तो हाइड्रोजन हमारा गैस है और ऑक्सीजन भी हमारा गैस ही है। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं, ये दोनों आपस में अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं, तो हमारा जल बनाते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, एच टू ओ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसे एच टू ओ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और पृथ्वी पर उपलब्ध संतानवे प्रतिशत जल हमारा क्या है, तो खारा जल है। जी हाँ गाइज, संतानवे प्रतिशत हमारा जो जल है उसमें खारा जल है और केवल तीन प्रतिशत जल जो है स्वच्छ है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि खारा जल है तो उसमें तो हम लोग देखिए खारा जल होता है तो हमारे लिए उपयोग की नहीं होती है, कुछ मछलियों के लिए होती है और कुछ अन्य जीवों के लिए वहाँ पर वह होता है। लेकिन यहाँ पर हमारे लिए जो जल है वो तीन प्रतिशत क्या है, स्वच्छ है। और यहाँ पर देख सकते हैं और आगे लिखा हुआ है कि जो दो प्रतिशत हिम के रूप में है, यानी हमारा जो तीन प्रतिशत जो जल है उसमें से दो प्रतिशत जल क्या है, हिम के रूप में। हिम कहने का मतलब बर्फ के रूप में है। और कहाँ पर है, तो हिम नदियों एवं ध्रुवों के कोटरों में वहाँ पर स्थित है। तो बचा कितना, तो एक प्रतिशत। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि हमारे उपयोग के लिए एक प्रतिशत ही क्या है, जल है। तो साथ ही यहाँ पर आप देखें हमारे लिए एक ही प्रतिशत जल जो है क्या है, उपयोग के लिए है। तो आपको यहाँ पर बहुत ही आसानी से ध्यान रखनी है, जिससे कि आप बहुत ही कम समय में समझ सकें। तो जल को बर्बाद ना कीजिए, क्योंकि एक ही प्रतिशत जल है जो जिसमें हम उपयोग करते हैं, ठीक है। तो अब आगे देखिए लिखा क्या हुआ है कि आसानी से मैंने जल का परिभाषा और लिखा है कि जल एक क्या है, यौगिक है जो दो पदार्थों को मिलने से बना है। तो आपसे अगर पूछ दिया जाए तो जल का परिभाषा मैंने आसानी से यहाँ पर भी दे दिया है और साथ ही यहाँ पर भी दे दिया है। हालांकि मैं यहाँ से लेके मतलब जब तक यहाँ से आप देख सकते हैं तो मैंने यहाँ से लेकर के यहाँ तक जितनी भी बातें बताई हैं वो क्या है, जल से ही रिलेटेड थी। तो यहाँ पर आपको घबरानी नहीं है और आप देख सकते हैं। तो ज़रा सा इसका ना हम क्या करते हैं, क्लियर कर लेते हैं ताकि अच्छा होगा ना।
तो साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो बहुत ही आसानी से मैंने बता रखा है, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। तो क्या आपको आसानी से दिख पड़ रही है, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए। अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है जल का उपयोग। साथ ही हम जल का उपयोग करते हैं तो किस किस के लिए उपयोग करते हैं, तो आप यहाँ पर आसानी से देखेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा जल का उपयोग। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीने में और ब्रश करने में, स्नान करने में और कपड़े धोने में और बर्तन साफ करने में, शौचालय में और फर्श साफ करने में, कारखानों में, उद्योगों में और सिंचाई में तथा अन्य कार्यों में हम क्या करते हैं, जल का उपयोग करते हैं। तो अगर आपके किताब में लिखा होगा जल का उपयोग तो आप ये सब चीज़ों को वहाँ पर लिख सकते हैं। ओके, तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। तो अगला जो हमारा बात आता है वह है, आप देख सकते हैं कि जल कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है, यानी जल का स्रोत। जी हाँ साथी, जल कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है, यानी जल का स्रोत हम इसको कह सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके पास लिखा क्या हुआ है, कुआं, तालाब, चापाकल, नदी, झील, समुद्र, पोखरा इत्यादि। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि जल कहाँ कहाँ से आता है तो आपको यहाँ पर लिखना है कुआं, जल, चापाकल, नदी, झील, समुद्र, पोखरा इत्यादि। इत्यादि कहने का मतलब और भी जगहों से। ओके, और इसके बाद यहाँ पर आता है एक और छोटी सी सवाल है जो कि आप देख सकते हैं कि वर्षा का जल कहाँ जाता है। जो जी हाँ दोस्त, हमारा जो वर्षा होता है उसका जो जल है कहाँ जाता है। वर्षा समझ रहे हैं ना, जो कि पानी गिरता है भूमि पर तो वो आपको वर्षा कहलाता है। तो वर्षा का जल कहाँ जाता है, तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है, हालांकि मैं तेज़ बोलूँ, जी हाँ मैं तेज़ बोलूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि कुआं, तालाब, चापाकल, नदी, झील, समुद्र, पोखरा और वायुमंडल इत्यादि, यानी वर्षा का जल बहुत जगहों पर जाता है, आप इजीली समझ पाएंगे, ठीक है। तो आसानी से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और इसके बाद अगला जो हमारा टॉपिक है, आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, जल की अवस्था। जी हाँ साथ ही यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, जल की अवस्था। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है, प्राकृतिक में जल ठोस, द्रव और गैस की अवस्था में पाई जाती है। हमारा जो जल होता है ना वो तीन अवस्था में पाई जाती है, यानी तीन रूप में पाई जाती है। मैंने हालांकि पीछे बता दिया है तो यहाँ पर मैंने क्लियर बताया। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जल ठोस रूप में कहाँ पर पाई जाती है, बर्फ अथवा ओले के रूप में यहाँ पर होती है। तो यहाँ पर घबरानी नहीं है। और यहाँ पर बात आती है कि जल जो द्रव रूप होता है ना जल का, वो पृथ्वी पर समुद्र, झील, नदी, तालाब आदि में पाई जाती है। तो समुद्र, झील, नदी, तालाब में जो पाई जाती है जल, उनको हम द्रव कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो अगला लिखा हुआ है कि जल के गैस रूप जो हमारा होता है वो होता है भाप, ठीक है, या उसको हम कह सकते हैं जल वाष्प के रूप में होता है। तो जल के कितने अवस्था हैं, तो यानी जल के कितने रूप हैं, तो आपको यहाँ पर ख्याल क्या रखनी है कि जल के ना तीन अवस्था हैं। ओके, तो साथ ही यहाँ पर आप समझ सकते हैं आगे की बातें। और अब चलिए समझते हैं हम नेक्स्ट की ओर चलते हैं।
तो गाइस यहाँ पर अगला जो बात है आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर लिखा हुआ क्या हुआ है, जल चक्र। तो क्या आपको जल चक्र पता है? पता है तो नीचे लिखिएगा। तो यहाँ पर आसानी से यार मैंने लिख क्या रखा है आप समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की प्रक्रिया, वही तो आपको कहलाता है जल चक्र। समझे, कहने का मतलब यह है कि जल चक्र हम किसको कहते हैं? गाइस जल का मतलब पता ही है और चक्र का मतलब घूमना, यानी जल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना कहलाता है आपको जल चक्र। क्या आपको बात मेरी समझ आई? यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ कि भूमि से वायुमंडल और वायुमंडल से भूमि। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो वर्षा जो वर्षा का जो पानी होता है भूमि पर आता है और आता है तो साथ ही साथ गर्मी आता है तो वो वायुमंडल में चला जाता है, यानी वायुमंडल यानी ऊपर आप समझ रहे हैं आपके हाथ के ऊपर क्या है तो वायुमंडल है, ठीक है। तो हमारा जो जल चक्र होता है इसमें आपको याद क्या रखनी कि जल एक स्थान से दूसरे स्थान तक, जैसे आप समझिए यहाँ पर भूमि है और यहाँ पर वायुमंडल है, तो यहाँ पर पानी जो बादल के रूप में थे वे नीचे आए और नीचे आए तो नीचे आने के बाद जैसे ही वाष्पीकरण होकर ऊपर गए तो ऊपर गए तो ऊपर भी बादल बने, फिर ऊपर जाने के बाद फिर आए फिर गए, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यानी आने जाने की क्रिया आपको क्या कहलाएगी, तो जल चक्र यहाँ पर कहलाएगी। तो आपको आसानी से यहाँ पर समझ आ गई होगी। तो जल चक्र आपको समझ आई कि नहीं आई? चलिए अब समझते हैं आगे की बातें और बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पर मैंने यार आसानी से लिख क्या रखा है, जल के स्रोत, और मैंने आपको बता भी रखा है पीछे जल का स्रोत यानी जल कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है, तो आप इजीली यहाँ पर समझ सकते हैं। मैंने लिख क्या रखा है आप देखिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि कुआं, तालाब, चापाकल, नदी, झील, समुद्र, पोखरा। तो ये बात आपको काफ़ी ख्याल रखनी है। और चलिए समझते हैं अब आगे की बातें। और हाँ, समझ ना आती है तो video के नीचे कुछ भी, ओके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगला जो बात आता है हमारा अम्ल वर्षा। जी गाइस, अम्ल वर्षा, ठीक है, अम्ल यानी खट्टा खट्टा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बात क्या रखनी है, अम्ल वर्षा। वर्षा आपको पता है, जी हाँ गाइस, वर्षा आपको पता है। तो आपको बस यहाँ पर ये ख्याल रखने कि हमारा जो वायुमंडल होता है, अभी हम वर्षा बता रहे हैं यानी अम्ल वर्षा। तो सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको वर्षा जो हमारा होता है वो क्या होता है, तो वायुमंडल में जब हमारे जल के कण भारी हो जाते हैं तो वे नीचे की ओर गिरने लगते हैं और वही गिरती हुई बूंदों को हम क्या कहते हैं, वर्षा कहते हैं। तो यहाँ पर अम्ल वर्षा यानी आप समझिए खट्टा पानी यानी खट्टा जल, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है परिभाषा में आप इजीली समझ पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वर्षा जल, जी हाँ गाइस, वर्षा जल में धूलकण, जी हाँ धूलकण पता है, जो धूल हमारे होते हैं उनके साथ साथ छोटे छोटे कण, तो धूलकण और सल्फर, अब सल्फर क्या है तो यार गैस है, तो सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड आदि घुल जाते हैं। तो इस प्रकार के वर्षा को हम क्या कहते हैं, अम्ल वर्षा। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो वर्षा होता है उसके साथ साथ अगर हमारा धूलकण मिल जाए, सल्फर मिल जाए तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड अथवा इत्यादि गैस मिल जाएंगे तो आपका जो वो जल होगा ना, ये अम्ल वर्षा यहाँ पर हो जाएगा। तो अम्ल वर्षा में बस आपको यही ख्याल रखनी है कि जब वर्षा के जल में धूलकण मिल जाता हो और सल्फर मिल जाता हो तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड इत्यादि घुल मिल जाते हैं तो वही आपको कहलाते हैं अम्ल वर्षा। तो आप यहाँ पर परिभाषा आसानी से लिख सकते हैं। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें, और कोई दिक्कत हो तो ज़रूर बताइए। अगला जो हमारा टॉपिक है सतही जल। अब सतही जल क्या होता है, तो यहाँ पर मैंने आसानी से क्या लिख रखा है कि भूमि पर एकत्रित, यानी एकत्रित यानी जमा, भूमि पर रही जल को हम क्या बोलते हैं, सतही जल। यानी भूमि पर जल है तो आपको क्या बोलेंगे हम, उसको सतही जल कहेंगे। ओके, तो ये भी बात बहुत ही आसानी से आपको आ गई होगी। ओके, अगला जो हमारा बात आता है वो आता है अंतःस्यंदन। ओके, तो अब यह क्या है तो आप समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वर्षा जल को मिट्टी के अंदर जाना क्या कहलाता है, अंतःस्यंदन आपको कहलाता है। समझ आई? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आसानी से लिख रखा है। अब समझते हैं आगे की बातें। अगला आता है भौम जल स्तर। अब यह क्या है तो साथ ही आप सब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने परिभाषा लिखा है, क्या है, बहुत ही आसान है कि पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी आप समझ रहे हैं जहाँ पर हैं आप, तो पृथ्वी के अंदर जब कल अगर आप देखते होंगे जब धंसता है, बोर होता है तो आप देखे होंगे, तो पृथ्वी के अंदर कुछ दूरी ऊंचाई पर बहुत सारे पानियों का वहाँ पर संग्रह होता है, समूह होता है, तो वही आपको क्या कहलाता है, भौम जल स्तर। ओके, जहाँ से आपको तो पता ही होगा कि कुआं चापाकल में पानी कहाँ से आता है, तो भौम जल स्तर से आता है, यानी वहाँ पर पानियों का संग्रह होता है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है कि पृथ्वी के अंदर कुछ दूर ऊंचाइयों पर, यानी अंदर कुछ और जाएंगे ना तो वहाँ पर बहुत सारे पानियों का वहाँ पर संग्रह मिलेगा, तो वही आपको क्या कहलाता है, भौम जल स्तर। और हर जगह पानी कम होता है और कहीं ज़्यादा होता है। तो आपको यह भी बात बहुत ही आसानी से ख्याल रखनी है। ओके, तो अगला जो हमारा बात आता है वह है, आप देख सकते हैं कि भौम जल स्तर में आई कमी के कारण, यानी हमारा जो भौम जल स्तर होता है, आपने सुना ही होगा कि कहीं पर पानी ज़्यादा आता है तो कहीं पर कम आता है, इसका कारण क्या है? तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि भौम जल स्तर में आई कमी, तो काहे आई कमी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण हमारे पानी जो है कम आते हैं भौम जल में। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जनसंख्या की वृद्धि के कारण, और अगला आता है कृषिगत उपयोग के कारण हमारे भौम जल स्तर में आ सकती है कमी, और औद्योगिकरण के कारण भी हमारे भौम जल में आ सकती है कमी, और साथ ही वर्षा का आसमान में वितरण, यानी वर्षा जो हमारा है उसको आसमान में इधर उधर फैल जाना भी हमारे भौम जल में कमी आ सकती है, और इसके साथ साथ वन की कटाई भी करें तो हमारे भौम जल स्तर में कमी आ सकती है, और इसके बाद जल को भी बर्बाद करें ना तो भौम जल स्तर में हमारी कमी आ सकती है। तो यहाँ पर ये सब कारण हैं जो कि भौम जल स्तर में आई कमी की ये क्या है, कारण है। तो आपको बहुत ही आसानी से यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है। ओके, तो साथ ही यहाँ पर आपको समझ आई कि नहीं आई, समझ आई हो तो लाइक कर दीजिए। और चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। अगला जो हमारा बात आता है ना, वो आता है जल प्रबंधन। जल का मतलब आप समझ रहे, प्रबंधन का मतलब इलाज उपचार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जल को हम क्या करेंगे कि प्रबंधन होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि जल को ज़्यादा बर्बाद ना किया जाए तो वही आपको क्या है, जल प्रबंधन। ठीक है, यानी जल को बचाना आपको जल प्रबंधन कहलाएगा। ओके, तो यहाँ पर बहुत सारे बातें आप देख सकते हैं कि उसे अच्छी जगहों पर रख दिया जाए तो वो भी बेहतर है, जल प्रबंधन है। और साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है उसे अच्छी तरह किसी नाले के सहारे भी बहाएंगे ना तो वो भी आपको एक जल प्रबंधन है। ओके, और साथ ही यहाँ पर है इसे गड्ढे खोदकर अच्छी तरह रख दिया जाए तो वो भी आपको क्या है, वो भी आपको जल प्रबंधन है, समझे। तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें और बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या मैंने लिख रखा है, जल संग्रहण। बस कुछ नहीं है, बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि जल को जमा करना। जी हाँ साथी, जल जमा होना क्या कहलाता है, जल संग्रहण। ओके, तो जल को एकत्रित होना भी क्या कहलाएगा, जल संग्रहण। तो आपको यहाँ पर बात बहुत ही आसानी से ख्याल रखनी है। ठीक है, तो आप यहाँ पर साथ ही साथ लिख सकते हैं। और अगला जो हमारा आता है सिंचाई। अब बात आती है सिंचाई क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सिंचाई का परिभाषा क्या लिख रहा है कि खेतों में पानी डालना आपको क्या कहलाता है, सिंचाई कहलाता है। क्या आपको ये बात समझ आई कि नहीं आई? सिंचाई आपको समझ आई कि नहीं आई? बस आपको ये ख्याल रखना है कि हमारा जो पानी होता है ना उसको खेतों में डालना कहलाता क्या है, सिंचाई। ओके, समझे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो अगला हमारा आता है ड्रिप सिंचाई। अब ड्रिप सिंचाई क्या है, तो सिंचाई तो पता है और समझना क्या है ड्रिप। ड्रिप का मतलब बूंद बूंद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है परिभाषा में कि किसी पंप के सहारे बूंद बूंद पादप में जल देना आपको कहलाता है ड्रिप सिंचाई। ठीक है, और यहाँ पर यह बात थी लास्ट और अंतिम थी। और यहाँ पर हमारा जो चैप्टर होता है वो समाप्त होता है। यहाँ पर दी हुई जानकारी से आप ज़्यादा से ज़्यादा आप सवाल को आसानी से कर देंगे। और हाँ, मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा सा भी कुछ सीखते हैं ना तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा। और, और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए नीचे लाल कलर का बटन होगा, वहाँ पर सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और आप हमारे दोस्त बन जाइए। ओके, तो मिलते हैं एक और नए video के साथ, तब तक के लिए बने रहें, जुड़े रहें और कोई दिक्कत हो तो यार नीचे ज़रूर लिखना। ओके, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं video बनाने में मेहनत तो लगती है, लेकिन आप यहाँ पर इजीली समझ सकते हैं। तो चलिए मिलता है एक आपका भाई एक और नए video के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, best of luck.